संभल हिंसा में राजनीति गरमाई हुई है। समाजवादी पार्टी के डेलीगेशन ने पहले ऐलान किया कि वो आज संभल जाएंगे, प्रशासन ने रोका, तो अब समाजवादी पार्टी की तरफ से ऐलान किया गया कि इस हिंसा में मारे गए परिवारों को पांच-पांच लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। आज हमारे साथ इस पूरे मुद्दे पर बात करने के लिए Acharya Pramod Krishnam हैं। आचार्य जी, क्या हो रहा है संभल में पहले तो, और आज समाजवादी पार्टी ने ऐलान कर दिया कि वो पांच-पांच लाख रुपए इस हिंसा में मारे गए परिवारों को देंगे, लेकिन इससे पहले बहराइच में हिंसा होती है, वहां पे रामगोपाल मिश्रा मारा जाता है, वहां पर समाजवादी पार्टी कुछ भी ऐलान नहीं करती। कैसे देख रहे हैं, क्या राजनीति है?
देखिए, जहां हिंदू मारे जाएंगे वहां समाजवादी पार्टी दो पैसे नहीं देगी। वो मिश्रा मारे जाएं, शुक्ला मारे जाएं, या तोमर मारे जाएं, निषाद मारे जाएं, अगड़ा मारा जाए, पिछड़ा मारा जाए, हिंदू मारा जाए, जहां हिंदू मरेगा वहां समाजवादी आंख बंद कर लेगी। ये पहले दंगा कराते हैं, लोगों को भड़काते हैं, पत्थर फेंकवाते हैं, शहर में आग लगवाते हैं, फिर डेलीगेशन भिजवाते हैं, जानों की कीमत लगाते हैं, मुआवजा भिजवाते हैं। सच बात यह है, घड़ियाली आंसू बहाते हैं, अपनी सियासत चमकाते हैं। संभल को दंगों की आग में झोंकने की एक बहुत बड़ी साजिश थी और मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि समाजवादी पार्टी उसमें शामिल थी।
जो आप कह रहे हैं कि समाजवादी पार्टी शामिल थी, समाजवादी पार्टी कह रही है, उस वहां के स्थानीय सांसद विधायक कह रहे हैं कि ये, अ, साजिश थी, यहाँ पर प्रशासनिक मशीनरी शामिल थी। तो ये साजिश मतलब ये किस उद्देश्य से की गई? अगर राजनीतिक साजिश थी तो उसमें कोई पॉलिटिकल एजेंडा होना चाहिए।
योगी आदित्यनाथ जी ने समाजवादी पार्टी की वो हालत बना दी है पिछले सात सालों में कि ये सब इन्होंने सोचना, समझना और समझदारी से काम लेना छोड़ दिया है। इनका वन पॉइंट एजेंडा है कि uttar pradesh के मुसलमानों को बेवकूफ बनाओ, उन्हें धोखा दो, उन्हें डराओ, उन्हें योगी आदित्यनाथ जी का भय दिखाओ और उन्हें समाजवादी पार्टी का झंडा थमाए रखो। इन्हें डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि मुसलमान वोट बैंक इनके हाथ से निकल जाए, इसलिए इन्होंने संभल को दंगों की आग में झोंकने का प्रयास किया, षड्यंत्र रचा। सुबह ही सुबह हजारों लोग, आठ दस हजार लोग कैसे इकट्ठा हो जाएंगे?
Sambhal के जो सांसद हैं वो Akhilesh yadav जी के खास हैं। वहां के सारे पूरा समाजवादी का जो तंत्र है वो पूरा दंगों के साथ खड़ा है। अपीलें हो रही हैं, भाषण हो रहे हैं, भड़काऊ भाषण दिए जा रहे हैं। तो मैं ये बात कहना चाहता हूं कि जिसने पत्थर मारा, जिसने हमला किया, उसके खिलाफ तो एफआईआर हो गई, हो जाएगी, होनी चाहिए। लेकिन क्या उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज नहीं होनी चाहिए? उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं होना चाहिए जिन्होंने पत्थर फेंकवाए? षड्यंत्र में तो ये शामिल है, इसलिए मैं कह रहा हूं। और ये जो दिखावा है, इसके पीछे बहुत बड़ा मोटिव है कि समाजवादी पार्टी किसी भी कीमत पर जो मुस्लिम वोट बैंक है उसको बरकरार रखने के लिए हर गलत काम करने को तैयार है और वो कर रही है। इतिहास से इन्हें कोई लेना देना नहीं है, संविधान से इन्हें कोई लेना देना नहीं है, इस देश से इन्हें कोई लेना देना नहीं है। इनका लेना देना सिर्फ एक है, कैसे भी करके 2027 में ये मुख्यमंत्री की कुर्सी पर कब्जा कर सकें। इसीलिए ये उल्टे सीधे काम कर रहे हैं, समाज को तोड़ने की बात कर रहे हैं। कभी जाति के नाम पर तोड़ना चाहते हैं, कभी भाषा के नाम पर तोड़ना चाहते हैं, कभी अगड़े पिछड़े के नाम पर तोड़ना चाहते हैं, कभी अजीब अजीब तरह के स्लोगन्स देखते हैं, देते हैं। तो ये प्रदेश के भी खिलाफ है ये बात और देश के भी खिलाफ है, और लेकिन इन्हें कौन समझाए।
लेकिन एक सवाल कि जब उपचुनाव हुए, जो कुंदरकी सीट कभी बीजेपी नहीं जीती, वहां पर ऐतिहासिक जीत दर्ज की, तो जाहिर सी बात है कि वहां पर मुस्लिम मतदाताओं ने भी वोट दिया होगा और वो एक इलाका भले ही Sambhal जिले में नहीं आता हो लेकिन उससे बिल्कुल बगल में है तो प्रभावित तो रहता ही है। इसको कैसे देखेंगे?
देखिए, पहली बात तो यह है कि मैं अभी तक भारतीय जनता पार्टी का सदस्य भी नहीं हूं, मैं भाजपा में नहीं हूं, मैंने भारतीय जनता पार्टी को ज्वाइन नहीं किया, लेकिन भारत के प्रधानमंत्री को ज्वाइन किया है, नरेंद्र मोदी को ज्वाइन किया है। श्री कल्कि धाम का शिलान्यास करने नरेंद्र मोदी जी आए। श्री कल्कि धाम वो स्थान है जहां पर भगवान का अवतार होगा। अवतार होने से पहले श्री कल्कि धाम का निर्माण हो, यह हमारा सपना भी था और संकल्प भी। लेकिन समाजवादी पार्टी की सरकार ने श्री कल्कि धाम के निर्माण पर पाबंदी लगाई। क्या बिगाड़ा था हमने? क्या बिगाड़ा था हिंदुओं ने? क्या बिगाड़ा था भगवान कल्कि ने? क्या बिगाड़ा कल्कि धाम ने? पाबंदी लगाई। फिर इलाहाबाद उच्च न्यायालय की डबल बेंच ने फैसला दिया कि आपका ये फैसला गलत था।
Akhilesh yadav जी मुख्यमंत्री थे। फिर भारत के प्रधानमंत्री जी आए, उन्होंने वहां श्री कल्कि धाम का शिलान्यास इसी पिछली 19 फरवरी को किया। <clears throat> प्रश्न ये पैदा होता है कि Akhilesh yadav जी, ये जो उपचुनाव हुआ है, इसमें जो पूरी तरह हार हुई है, उससे बौखला गए। ये जो कुंदरकी का आप जिक्र कर रहे हैं, आप कह रहे हैं साहब वहां के मुसलमानों ने बीजेपी को वोट दे दिया। क्यों भाई? बीजेपी क्या भारतीय, भारत की पार्टी नहीं है? बीजेपी क्या मंगल ग्रह की पार्टी है? अगर मुसलमान बीजेपी को वोट दे दे तो Akhilesh yadav परेशान हो गए। भारत का मुसलमान भारत का है, कोई पाकिस्तान का थोड़ा ही है। भारत के मुसलमानों ने भारत की पार्टी को वोट दिया है, क्यों नहीं दे सकता? भारत में पैदा हुआ मुसलमान भारत से प्यार करता है, वो अपने वतन से प्यार करता है, लेकिन ये मुसलमानों को हिंदुओं का दुश्मन बनाना चाहते हैं, ताकि मुसलमानों को हिंदुओं का डर दिखा के, बीजेपी का डर दिखा के, योगी आदित्यनाथ का, नरेंद्र मोदी का डर दिखा करके ये अपने साथ जोड़े रहे। मुझे लगता है जैसे कुंदरकी के मुसलमान ने सही फैसला लिया है, वही फैसला 2027 में पूरा uttar pradesh के मुसलमान लेंगे, क्योंकि मुसलमान भाइयों का पूरा अधिकार है इस देश पे। इस देश की मिट्टी में जो पैदा हुआ है वो हिंदुस्तानी है, और जितना भारत हिंदुओं का है उतना ही मुसलमानों का है। लेकिन समाजवादी पार्टी को ये अखरता है। समाजवादी पार्टी का भला ही नहीं होता जब तक हिंदुओं को मुसलमान गाली ना दे, मुसलमान दंगा करे, मुसलमान जेल में जाए। मुसलमानों ने, मुसलमानों ने इस देश की आजादी की लड़ाई में बहुत बड़ी भूमिका अदा की है, लेकिन ये बात इन्हें कौन समझाए समाजवादियों को?
लेकिन मस्जिदों का सर्वे भी तो करवाया जा रहा है।
नहीं, अदालत के फैसले पर कोई टिप्पणी करना ठीक नहीं है। सर्वे होने का मतलब ये थोड़ी है कि मस्जिद को छीन लो, मस्जिद के ऊपर मंदिर बना दो ना। किसी भी मस्जिद के ऊपर मंदिर बनाने के लिए सनातन अनुमति नहीं देता, और मंदिरों के तोड़ने के लिए मंदिरों को तोड़ने की इजाजत इस्लाम नहीं देता। लेकिन इतिहास को जानने का अधिकार तो है ना हमें। इतिहास में लिखा है, इतिहास में दर्ज है कि पंद्रह सौ छब्बीस, पंद्रह सौ पच्चीस में, पंद्रह सौ उनतीस में मंदिरों को तोड़ा गया। बाबर ने तोड़ा, औरंगजेब ने मंदिरों को तोड़ा, और तैमूर लंग पीछे भी मंदिर, मंदिरों को तोड़ने का इतिहास है। तो मंदिरों को तोड़ तोड़ के मस्जिद बनाई गई, अब वो बन गई।
मगर कहां कहां तोड़ा गया ये जानने का हक तो है। तो अगर कोई पार्टी, कोई सनातन को मानने वाला व्यक्ति अगर अदालत में जाता है, वो कहता है कि साहब यह मंदिर था, तो उसका सर्वे अगर हो रहा तो उसमें इतनी दिक्कत क्या है? अदालत का सम्मान करना चाहिए और अदालत के फैसले का इंतजार करना चाहिए और अदालत पर भरोसा रखना चाहिए। मैं पूरे देश के मुसलमान भाइयों से कहना चाहता हूं कि लोकतंत्र है, ये जमहूरियत है। अदालत के फैसले का इंतजार करो और अदालत पर भरोसा रखो।
Acharya Pramod Krishnam अभी तक राहुल गांधी से नाराज होते थे, लेकिन अब कुछ दिनों से, दो दिन से समाजवादी पार्टी और Akhilesh yadav से नाराज नजर आ रहे हैं। कहीं ऐसा तो नहीं कि Akhilesh yadav ने एक शब्द कहा था कि उधार के संत, उसकी वजह से Acharya Pramod Krishnam इतने नाराज नजर आ रहे हैं?
देखिए, इन उधार के नेताओं को यह भी नहीं पता कि संत ना उधार का होता है ना नगद का होता है, संत सनातन का होता है, सनातन का होता है। लेकिन ये बात इनकी समझ में नहीं आएगी। जो अपने पूर्वजों का सम्मान ना करता हो वो भारत की संस्कृति, भारत की सभ्यता और भारत के संतों को क्या समझेगा।
एक आखिरी सवाल, अब प्रियंका गांधी भी सांसद हो गई हैं, लोकसभा में जाएंगी, गई हैं, उन्होंने पार्टिसिपेट भी कर लिया, तो अब लगता है कि कुछ परिस्थितियां बदलेंगी? कैसे देख रहे हैं आपका चूंकि जुड़ाव रहा है कांग्रेस से, तो क्या देख रहे हैं, कुछ हला भला होने वाला है?
देखिए, प्रियंका गांधी जी को ये संसद की सदस्यता की मैं बधाई देता हूं। मुझे बड़ी खुशी है कि भारत की संसद की सम्मानित सदस्य के रूप में वो संसद में पहुंची हैं। जहां तक कांग्रेस, कांग्रेस का ताल्लुक है तो कोई भी सांसद हो जाओ, कोई भी विधायक हो जाओ, कोई मंत्री हो जाओ, कोई मुख्यमंत्री हो जाओ, कांग्रेस का भला तब तक नहीं हो हो सकता जब तक कांग्रेस की कमान राहुल गांधी जी के हाथ में है। राहुल गांधी के रहते हुए कांग्रेस को अब नहीं बचाया जा सकता, क्योंकि राहुल गांधी जी के इर्द गिर्द उनके कुछ नौकरों की टीम है। उनके वो जो नौकर हैं वो कांग्रेस के सभी बड़े नेताओं की बेइज्जती करते हैं और एक हिंदू विरोधी गैंग, सनातन विरोधी गैंग पूरा का पूरा राहुल गांधी के आसपास है। तो जब तक राहुल गांधी हैं इस गैंग को नहीं हटाया जा सकता, और जब तक ये गैंग है कांग्रेस को नहीं बचाया जा सकता।
एक आखिरी सवाल, Sambhal पे समाजवादी पार्टी अड़ी थी कि हम जाएंगे प्रतिनिधिमंडल, अब फिर कह रहे हैं हम जाएंगे, वो कह रहे हैं कि हम उन परिवारों से मिलेंगे जो परिवारों के दंगे में प्रभावित हुए।
देखिए, इनकी नीयत साफ नहीं है। संभल बहुत ही अमन पसंद शहर है, हर घर में हमारा रिश्ता है, लेकिन समाजवादी पार्टी संभल की शुभचिंतक नहीं है। मैं दरखास्त करना चाहता हूं, वहां एक तो जो लोग, जिन लोगों ने अपनी जान गंवाई है, मैं उनके परिवार के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं, और तमाम पॉलिटिकल पार्टी से, समाजवादी पार्टी के साथ और पार्टियों से भी मैं ये कहना चाहता हूं कि आने जाने में कोई दिक्कत नहीं है, आप कहीं भी जा सकते हैं, आज ना कल, कल ना परसों जाएंगे, लेकिन हिंदुओं के घर भी चले जाया करो, सनातन को मानने वालों के घर भी चले जाया करो, देश को एक रखने की बात करो, देश को जोड़ने की बात करो, देश को तोड़ने की बात मत करो।
धन्यवाद आचार्य। ये हमारे साथ थे Acharya Pramod Krishnam, जिनका कहना है कि समाजवादी पार्टी संभल जैसे अमन पसंद शहर में सिर्फ राजनीति करना चाहती है। अगर समाजवादी पार्टी संभल की हिंसा में प्रभावित लोगों के घरों पर जाना चाहती है तो उन परिवारों के घरों पर भी जाए जो सनातन धर्म के मानने वाले हैं, हिंदुओं को मानने वाले हैं। कैमरा पर्सन संदीप के साथ संतोष कुमार।